नमस्कार आदाव न्यूस क्लिक के इस खास कारिक्रम में आपका स्वागत है भारत में लोक्सभाद चुनाओं की रण भेरी बच चुकी है चुनाओं की घोषणा ही नहीं होई कारिक्रम विस्तृत घोषणा हो गई और ये जो कारिक्रम है 29 दिनों तक मतदान फैला हुआ है बहुत लंबा चुनाओं है लेकिन जितना लंबा ये चुनाव है उससे ज़्यादा मैं समझता हूँ इसकी राजनितिक महत्ता बहुत महत्पूर है पिछले कई दश्कों के दवरान ये पहला चुनाव है जिसमें निजाम जिसमें जो हुक्मरान है जो सत्ता पर काबिज लोग है वो बेहद बेहद चालाक बेहद संगठित बेहद लोगतंतर के लिए खतरनाग भी है लेकिन उन्होंने जिस तरह का माया जाल बुना है उसमें जो विपक्ष है विपक्षी दलों की जिस तरह की साजा एकता उभरनी चाहिए थी वो नहीं दिखाई दे रही है जिस तरह का साजा एक नेता कोई उभरना चाहिए था बार-बार जब कहा जाता है कि लोकतंत्र में दलों का महत्वा है लेकिन जनता तो नेता भी देखती है तो उस तरह का कोई नेता भी नहीं उभर पाया है लेकिन जो सत्ता धारी दल है वो काफी संगठित नजरा रहा है काफी आक्रामक नजरा रहा है एक खास ढंका बुखार एक खास ढंका खुमार वो पैदा करने की कोशिश कर रहा है और वो क्या है वो है जनता के असल सवालों से बिलकुल जुदा बिलकुल अलग जनता को ये बताने की कोशिश की जा रही है कि तुम अपने सवालों के बारे में मत सोचो कुछ ऐसे मसलों के बारे में सोचो जो सत्ता धारी दल के मौजूदा निजाम के गुबारे को और फुलाते हैं लेकिन जनता के जो मसले हैं, जनता की जरूरते हैं, अवाम के जो इशूज हैं, उनको पिछकाते हैं तो ये एक अजीब तरह का सवाल है, लेकिन इस सवाल इस चुनाव को अगर आप देखें तो इसमें एक बात दिल्चस्प तस्वीर उभर के सामने आ रही है कि सत्ताधारी दल भलेही अपने नेता को एक महाबली के रूप में, अपराजय के रूप में पेश कर रहा है, विपक्ष के पास हो सकता है कि नेत्रित्तों के अस्तर पर उस तरह की कोई स्थिती नहों हो, लेकिन जनता स्वैम चुनोती बन रही है निजाम के लिए, ये चुन से जाने वाले नेता और बनाम चंता है, चंता हर जगई कठा हो रही है और खास कर जो उत्पीडित समाज के लोग हैं, जिनकी संख्या हमारे समाज में, हमारे देश में 80% से भी जादा है, उन लोगों के भी जिस तरह की एकता उभरती नजार आ रही है, अभी हाल में ही रो कर दिया, उस रोष्टर पर अध्यादेश सरकार को लाना पड़ा, ये कमाल की बात है, ये पहले इस तरह की चीज़ें नहीं होती थी, कि बगहर किसी रायनितिक दल, बगहर किसी बड़े नेता के आवान के इस तरह का बंध होता हो, और उसका प्रभाव भी पढ़ता हो कस् अलग अलग धंकी घटनाए हो रही है, इस सत्ताधारी दल ने कोशिश की कि पुलवामा के आतनकी हमले जिसमें पूरा देश सरकार के साथ था, पूरा देश सैनिस अपने बल हैं उनके साथ था, पूरा देश एकताबद था कि आतनकी हमले को हम सब खारिश करते हैं, लेकिन इस आतनकी हमले की आड़ में उन्होंने एक अचीब तरह का खुमार पैदा करने की कोशिश की, जैसे लगा कि सरकार और सत्ताधारी दल एक है, जैसे लगा कि सेना और एक नेता जो इस सरकार की कुरसी के सबसे उंचे आसन पर बैठा है, ऐसा लगा कि वो और वो एक दम एक हो गए है, जैसे लगता है कोई फरकी नहीं है, भारत सबका है, भारत किसी एक नेता का नहीं है, भारत किसी एक दल का नहीं है, मुझे लगता है कि यही एसास लोगों का जो है आम जो पबलिक में है, इसको हतम करने की कोशिश की गई एक खुमार और एक बुखार से, और उ उनकी सेहत के सवाल नजर आ रहे हैं लोगों को किसानों के सवाल नजर आ रहे हैं लोगों को ये समझ में आ रहा है कि किस तरह सामाजिक न्याय के मसलों पर उन पर लगातार हमला हो रहा है दलित आदिवासी पिछडे माइनार्टी कम्यूनिटी के लोग जिस तरह इस सरकार से इस निजाम से बेहाल, परिशान और चिंतित हैं, वो पहले की किसी चुनाव में इस कदर नहीं दिखाई देता था और मीडिया, चुंकि मीडिया का बड़ा हिस्सा इस देश में सिर्फ एक ही तरह के गीत काता है ये बड़ा दुरभा की इस देश का है, सच और सूचना के स्तर पर इतनी देईमानी की जा रही है कि ऐसा लगता है कि ये मेडिया नहोकर मृदंग मंडली केवल बन गया है तो ऐसे दोर में ये लोगों को बताने की भी जरूरत है कि असल सवालों को ढखने के लिए ये महज एक आड़ है चुनाव की घोशना से पहले और चुनाव की घोशना के बाद हम क्या देख रहे हैं कि भारत के जो टेलिविजन चैनल है वो भी एक पड़ा हिस्सा उनका सत्ताधारी दल के लिए दल बंदी करता न जरा रहा है और बार बार ये बताया जा रहा है देश की जनता को कि आपके सवाल सरहत परकेवल है यनि अगर किसान, मजदूर, नौजवान जो कुछ जितनी आबादी इस देश की है दलित, आदिवासी, माइनाटीस सब के लिए बताया जा रहा है कि आप कश्मीर के बारे में सोचो आप पाकिस्तान के बारे में सोचो वही पाकिस्तान के बारे में सोचना हमारी सरकार का काम है कश्मीर के बारे में सोचना हमारी सरकार का काम है उन्होंने पूरे पांस साल नहीं सोचा उन्होंने ये सोचा ही नहीं कि सरहत के मामलों को कैसे हल किया जाता है कश्मीर में जो शान्ती आ गई थी उसको उन्होंने अशान्ती में तब्दिल कर दिया भारत पाकिस्तान के रिष्टों में बहतरी आई थी खासकर पिछली सरकारों के दोरान उनको उन्होंने और खराब कर दिया कैसे वहाँ पर जो माहौल नौजवानों के भी इस बना था कि वो राश्टी मुक्यधारा में शामिल हो रहे थे राइनितिक ढंक से मसलों को हल करने की मांग कर रहे थे फिर उसको आतंक वाद की तरफ ढकिला गया है तो मुझे लगता है कि सरहत के भी मसले अंतरास्टी जो मसले हैं परोसी मुल्कों के साथ जो अपने रिष्टे हैं उनको भी इस सरकार ने पूरी तरह बरबाद किया है और अपनी विफलताओं को अपनी नाकामी को ठाकने के लिए ये सारा का सारा गुबारा फुलाया जा रहा है ये खुमार पैदा किया जा रहा है ताकि लोग असलियत को ना समझ सकें जिस चश्मे से देखा जा रहा है सारे मसलों को वो इस देश की 130 करोड से जादा आबादी के लिए बेहत ख़दराग चश्मा है और मैं समझता हूँ कि सत्या धारी दल की पूरी मुहिम इसी बात को लेकर है क्यों बार-बार कह रहे हैं कि हमें और कुछ नहीं सोचना है हमें सोचना है कि ये कैसे हुआ वो कैसे हुआ सिर्फ सरहत की बात अरे वही सरहत तो आपने अशांत की है आपने सरहत को बरबात किया है और आतंकी अगर हमला हुआ है तो उसके लिए भी आप कम गुनागार नहीं है ये आतंकवाद कहां से आया कैसे पैदा हुआ आपने उस पूरे दोर में कश्मीर को संभालने की कितनी कोशिश की आपने खुपिया संस्थानों को अपनी सेक्योर्टी फोर्सेज को किस तरह से मै बाए खड़े हैं और दूसरी बात जो बहुत महत्पूर्ण नजर आ रही है कि विपक्ष की साजा मुर्चे बंदी नहोंने के बावजूत लोग इस बार विपक्षी दलों को मजबूर कर रहे हैं कि वो इस चुनाव में सत्ताधारी दल के विरुद्ध सत्ताधारी दल के विरुद्ध एक वायबूल एक एक ऐसा alternative pace करें consistency wise प्रादेश प्रदेश के अस्तर पर जिला के अस्तर पर जिससे कि वो मुकाबला कर सकें तो नेता कमजोर विपक्ष के पढ़ रहे हैं दल कमजोर दिखाई दे रहे हैं लेकिन जनता उनको मजबूर कर रही है एक तापद होन के लिए और मुकाबला करने के लिए यह इस चुनाव की एक अजीब रंगत है जो पहले कि मैंने अनेक चुनाव कबर किये हैं अपने जीवन में एक रिपोर्टर के तोर पे एक जनलिस्ट के तोर पे लेकिन ऐसा चुनाव नहीं देखा गया जब विपक्ष के विपक्ष की की बार बेवकुफाना अंदाज में भी सामने आ रहा है अभी हाली में आवादी पार्टी के निता दिल्ली के मुक्ष मंत्री अर्विंद के जरिवाल उन्होंने रमजान बना मतदान का एक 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 बेवजह मसला उठाने की कोशिश की है कई भी पक्षी दल उनक का मुसल्मान हर काम करता है तो वह मत्दान क्यों नहीं करेगा वह मत्दान में उसको क्या दिक्कत आएगी और मैंने देखा सोचल मीडिया पर इस वक्त मोस्टूल मीडिया पर लगातार एक्शन सा रहे है माइनर्टी कम्मृटी के लोगों को कि उनको रमजान में हो रहे मत से कोई परिशानी नहीं है वो जम कर्मत्दान करेंगे तो ये जबाब कई बार मुझे लगता है कि जनता स्वेम नेताओं को करेक्ट कर रही है उनको उनको सही रास्ता दिखा रही है कि असल सवालों पर सत्ताधारी दल को घेरो ये जो बेवजह के सवाल हैं फिजूल के सवा जो असल सवालों को उठाने से बचते हैं उन पर भी दबाओ है कि आप वास्तविक सवालों पर आए रोजगार के सवाल पर आए आप इस सरकार की नीतियों पर घेरिये कि कैसे पांच साल में स्वतंत्र नियाएपालिका है जो हमारे निर्वाचनायोग है हमारी CBI है हमारे जितने और संस्ता हैं लोग तांत्रिक संस्ता हैं EDA सब को लेकर जो सवालात उठे हैं कि कैसे इनको पुक्ता किया जाए इनको कमजोर ना होने दिया जाए पैंकिंग जो हमारी हमारी जो व्यवस्था इस देश की है रिजर्ब बैंक आफ इंडिया आप नोटबंदी के दो बहुत बड़ी मुश्किलात पैदा करने जा रहा है लेकिन सवाल इस बात का है जो बार बार पूछा जा रहा है कि विकल्प कहा है देखे विकल्प की जो इस्तिती है मैं समझता हूं और मुझे लगता है कि इस पर बहस होनी चाहिए पूरे देश में चुनाव का ये बेहत कर रहा है हर जगा स्थानी अस्तर पर देखना इस बात का है कि उसको कैसे राश्टी अस्तर पर को क्वाडिनेट किया जाता है और कैसे आगे मजबूती के साथ कदम बढ़ाया जाता है इन शब्दों के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार कर दो